है फ्रेंट्स आयम वीनित और यूट्यूब चैनल जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि मेरे चैनल पर कॉपीरेट इस्ट्राइक आगी है जो कि मैंने इंडिया बर्सेज वांगलादेश फाइनल मैच का दो वर लास्ट का डाला था और उस पे अपलक सॉफ्ट्वर प् यह वह नंबर नहीं है इसी टाइप का नंबर आता है जिस पर यह मेल आइडी जो आपको इसक्रीन पर दिख रही है यह मेल आइडी मैंसन थी और उसमें यह लिखा गया था कि डियर सर ओबलिक माम प्लीज कॉंटक्ट मी एच सुन एस पॉसिबल तो मुझे लगा कि जो मैं मैं फिर से रेपलाई किया और जब उसका वहां से रेपलाई आया तो फिर मुझे सख हुआ कि यह कुछ स्पैम मैसेज है और कुछ ना कुछ इसमें प्रॉब्लम जरूर है तो इंगलिस में वो जो आप स्क्रीन पर देख रही है वो जो मुझे मेल आई वो आपको स्क्रीन में दिख रही है कि इंगलिस में क्या आई बट फॉर सम पीपल जो इंगलिस में कमफर्टेबल नहीं है उनके लिए मैं यह मेल हिंदीम पढ़के सुना देता हूं कि उस मेल में क्या लिखा हुआ था उसमें लिखा था मेरा नाम नेहा सर्मा है और मैं मुंबई से हूँ और पिछले 10 साल से अपने पती और एक बच्चे के साथ बरगिंगम लंदन में रह रही हूं और अभी मैं क्लाइड डेस डेल बैंक में पिछले 10 साल से काम कर रही हूं मैंने रिसर्च किया और पाया कि आपका सरनेम हमारे एक कस्टमर जो कि कुछ साल पहले मर चुके हैं और उ मुझे next month Scotland की नई ब्रांच में ट्रांसफर करना चाहती है और मैं यह नहीं चाहती कि मेरे इंडियन कस्टमर इंडियन ब्रदर कस्टमर का पैसा किसी भी हालत में इंगलिस पीपल को मिले और as a bank accountant मैं अपनी position का यूज करते हुए मैं आपको विश्वास दिलाती हूं कि मेरा होगा और 40% आपका होगा सो अगर आपको मेरी यह डिल पसंद हो तो प्लीज जल्दी से जल्दी मुझे reply कीजिए सो दैट हम यह transaction अगले 2 weeks में पूरा कर सकें क्योंकि transaction होने की तुरंत बाद मैं अपने hometown यानि इंडिया आके settle होना चाहती हूं सो प्लीज जल्दी से ज दीलिंग पर नज़र डालें तो 3.5 मिलियन बिटिस पॉंड यानि 32 करोड आठ लाग 46 अजा 93 रुपए 68 पैसे की यह डिलिंग है जिसमें 60% of 3.5 मिलियन बिटिस पॉंड is equal to 2.1 मिलियन बिटिस पॉंड जो की 19 करोड 23 लाग 55,228 रुपए बाउन पैसे के बराबर है और 40% of 3.5 मिलियन बिटिस पॉंड is 1.4 मिलियन बिटिस पॉंड जो की 12 करोड 82 लाग 36,819 रुपए एक पैसे के बराबर है इसका मतलब आपको 12 करोड 82 लाग सम्थिंग पैसे आपको मिल जाएंगे तो यह एक फ्रॉड का नया तरीका इनोंने अपनाया है और यह मेल आई जिस प मेल की पूरी कॉंपी है, so this is new type of fraud so this type of fraud से आप बच के रही गया, क्योंकि मैंने यह आपको इस लिए share किया है कि आप लोग इस type के fraud का सिखार ना हो और I hope कि आप लोग अपने friends और family members के साथ भी यह जयादा से जयादा share करें ताकि कोई भी इस fraud का सिखार ना बने